लेकिन अगर ये टेस्ट नहीं हुआ और आप उसी तरह से मीठा खाई जा रहे हैं, आपको किसी ने गाइड नहीं किया कि कम खाएं या ज़्यादा खाएं, तो फिर तो लाजमन ही आपके बच्चे के अंदर कॉम्प्लिकेशन हो जाएगी। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नाइला Gynae Solution की फॉरम से। आज हमने बात करनी है twin pregnancy के ऊपर <clears throat> कि twin pregnancy जो है उसकी एंटीनेटल केयर कैसे होनी। जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि twin pregnancy एक हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, लिहाजा अगर आपकी twin pregnancy है तो आप इस चीज़ को मेक श्योर करें कि आपके जो डॉक्टर के पास विज़िट हैं वो ज़्यादा हो सकते हैं as compare to singleton pregnancy में। क्यों? क्योंकि जो twin pregnancy होती है उसकी ग्रोथ को अल्ट्रासाउंड से मॉनिटर किया जाता है कि उसमें कोई डिस्पैरिटी तो नहीं आ रही है। सबसे पहले तो जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हैं, आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो जो आपका इनिशियल स्कैन होता है 7-8 वीक्स के ऊपर <clears throat> 7-8 weeks के ऊपर जो आपका स्कैन होता है उसमें डॉक्टर आपको बताते हैं कि आपका 2 सैक्स हैं और उसके अंदर 2 उनको फीटल पोल नज़र आ रहे हैं, जिससे पता चलता है कि आपकी twin pregnancy है। Twin pregnancy जब आपको कंफर्म हो जाती है तो उससे अगला स्टेप जो होता है वो डॉक्टर के लिए इम्पोर्टेंट ये होता है कि कोरियोनिसिटी का तयन करना। अब कोरियोनिसिटी क्या है? कोरियोनिसिटी का मतलब ये है कि जो ट्विन्स हैं उनके प्लेसेंटा आवल अलग अलग डेवलप हो रहे हैं या वो एक ही आवल से खून ले रहे हैं। ये इस्टेब्लिश करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगे आने वाली ट्विन की ग्रोथ और आगे आने वाली ट्विन की जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसका इन्हसार इस बात पे होना ज़रूरी है। ये most of the time 13 weeks के ऊपर एक स्कैन होता है जिसको कहते हैं डेटिंग स्कैन। उसमें कोरियोनिसिटी इस्टेब्लिश की जाती है। डॉक्टर ये बात बताता है कि जो दोनों ट्विन्स हैं उनकी आवल अलग अलग है, यानी कि मोनोकोरियोनिक है या डाइकोरियोनिक है, और उनका जो थैली है, सैक है, वो अलग अलग है या वो एक है। तो जो सबसे ज़्यादा हाई रिस्क ट्विन्स होते हैं वो होते हैं मोनोकोरियोनिक मोनोएमनियोटिक, यानी कि जिनकी एमनियन भी एक है, सैक भी एक है और जिनका प्लेसेंटा भी एक है। उनके अंदर बहुत टफ कंपटीशन होता है फॉर स्पेस एंड फूड। लेकिन वो जो ट्विन्स होते हैं जिनका आवल डिफरेंट है लेकिन सैक उनकी एक है, वो यानी कि डाइकोरियोनिक मोनोएमनियोटिक जो ट्विन्स होते हैं उनके अंदर एज़ कंपेयर टू कम रिस्क होता है कॉम्प्लिकेशन का। और वो ट्विन जिनकी अपनी सैक और अपना प्लेसेंटा है, दोनों का अलग अलग, यानी कि मोनोकोरियोनिक हैं और डाइकोरियोनिक और डायमनियोटिक हैं, उनके अंदर जो है वो कॉम्प्लिकेशन का रिस्क जो है सबसे कम देखा गया है। लेकिन सिंगलटन प्रेगनेंसी का उसमें भी ज़्यादा है।
अब जब आपकी कोरियोनिसिटी तयन हो जाती है तो एक अच्छी डॉक्टर आपको उसके बारे में बताती है, लेकिन यहाँ पे मैं एक बात बताती चलूँ कि इन पहले 13 हफ्तों के अंदर आपका जो फॉलिक एसिड की रिक्वायरमेंट है वो डबल होगी as compare to singleton pregnancy. क्यों? क्योंकि आपके अंदर दो फीटस पल रहे हैं। तो हम जो पेशेंट होते हैं twin pregnancy को, उनको कोशिश करते हैं कि double amount of folic acid दें, फॉलिक एसिड बूस्टर्स दें और जो खुराक जिसमें फॉलिक एसिड ज़्यादा पाया जाता है वो ज़्यादा इस्तेमाल करें। इसके अलावा जो शुरू के दिन होते हैं उनमें जो उल्टी मतली, बहुत ज़्यादा दिल का घबराना, फटीग, जिस्म में थकावट का बहुत ज़्यादा होना, ये भी ज़्यादा होंगे। तो अगर आपको twin pregnancy में उल्टी मतली, वॉमिटिंग ज़्यादा हो रही है तो इसको आप सीरियस लें, क्योंकि बार बार उल्टी करने की वजह से बाज़ औक़ात जो वेन्स होती हैं खुराक की नाली की वो फट जाती हैं और आपको ब्लीडिंग भी हो सकती है और वहाँ पे अल्सर बन सकता है जो कि आगे जाके आपको तंग कर सकता है। तो लिहाजा इसको भी आप सीरियस लें। 13 वीक्स के बाद अगला विज़िट आपकी डॉक्टर प्लान करती है 16 हफ्ते पे। 16 वीक्स के बाद आपका हर मंथ पे जो है वो स्कैन होगा। अगर आपकी प्रेगनेंसी मोनोकोरियोनिक है, यानी एक ही प्लेसेंटा से अगर दोनों ट्विंस खुराक ले रहे हैं, तो उस सूरत हाल के अंदर आपका जो अल्ट्रासाउंड है वो हर मंथ में रेडियोलॉजिस्ट से किया जाएगा, जिसमें कि वो दोनों के अंदर होने वाली जो चेंजेस हैं उनको मॉनिटर करेगा और उनको राइट डाउन करेगा आपके डॉक्टर के लिए। 20 वीक के ऊपर अनॉमली स्कैन होता है, एक डिटेल स्कैन किया जाता है जिसमें देखा जाता है कि ट्विन कंजाइंट तो नहीं है, हर ट्विन का हर पार्ट अलहदा है और उनके अंदर कोई बनावटी नुक्स तो नहीं है। ट्विन के अंदर जो अनॉमलीज का रिस्क होता है वो ज़्यादा होता है as compare to singleton pregnancy के अंदर, तो इसलिए एक सीनियर एक्सपीरियंस डॉक्टर से अल्ट्रासाउंड कराना बहुत ज़रूरी है। 20 वीक्स के बाद 24 वीक्स पे आपका शुगर का एक टेस्ट किया जाता है जिसको ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट कहते हैं। इसमें आपको शुगर पिलाकर देखा जाता है कि आपका जो बॉडी है वो शुगर को कंज्यूम करने के लिए उसके पास इंसुलिन मौजूद है, यानी वो टॉलरेट सही कर रहा है या शुगर लेवल्स हाई हो रहे हैं। इससे हम एक अंदाज़ा लगाते हैं कि चूँकि एक ही इंसुलिन के सोर्स के ऊपर तीन जगह पे वो सप्लाई हो रही है, दो बच्चे और एक माँ, तो ऑनवर्ड जो है वो इंसुलिन की रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगी और मांग अगर डाइट में शुगर या मीठी चीज़ें ज़्यादा लेगी तो उससे उसकी इंसुलिन शुगर बढ़ने लग जाएगी और बच्चों में कॉम्प्लिकेशन का रिस्क ज़्यादा हो जाएगा। तो लिहाजा 24 वीक पे OGTT का टेस्ट ट्विंस के अंदर लाज़मन व मलजूम है, करवा लेना चाहिए, क्योंकि इसमें देखा गया है कि जो शुगर लेवल्स हैं वो बहुत जल्दी इम्पेयर्ड हो जाते हैं।
अगर वो आपके शुगर लेवल ख़राब आते हैं तो सबसे पहले आपको डाइट की मॉडिफिकेशन बताई जाती है। उसके अलावा डॉक्टर हल्की फुल्की मेडिसिन ऐड कर सकते हैं। वॉक एक्सरसाइज के अलावा जो है वो हाई फाइबर फूड के साथ फिर बाज़ औक़ात हमें इंसुलिन की ज़रूरत भी एंड ऑफ the stage में पड़ सकती है। लेकिन अगर ये टेस्ट नहीं हुआ और आप उसी तरह से मीठा खाई जा रहे हैं, आपको किसी ने गाइड नहीं किया कि कम खाएं या ज़्यादा खाएं, तो फिर तो लाजमन ही आपके बच्चे के अंदर कॉम्प्लिकेशन हो जाएगी और फिर एंड पे जाके हमें उसका जो है वो करना उस पर खुदा न खास्ता सिजेरियन में एंड अप हो सकता है या बच्चे का नर्सरी में एडमिशन हो जाता है, क्योंकि लंग्स डेवलप नहीं होते डायबिटिक्स मदर्स के बच्चों के। 24 वीक्स के बाद नेक्स्ट स्कैन जो होता है वो ग्रोथ स्कैन 28 वीक्स के ऊपर होता है। 28 वीक्स के अंदर जो डॉपलर स्कैन होता है उसके अंदर अगर आपका बच्चा मोनोकोरियोनिक है, एक प्लेसेंटा से खून ले रहा है, तो उसका डॉपलर 24 वीक से ही शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर डाइकोरियोनिक है तो हम उनका जो अगर ग्रोथ बिल्कुल ठीक जा रही है, दोनों ट्विंस का जो पैरामीटर्स हैं वो उसी हिसाब से बिल्कुल ठीक आ रहे हैं, तो फिर हम डॉपलर 28 वीक से स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर कहीं पे भी स्टार्ट में हमें लगता है कि एक ट्विन छोटा रह रहा है और एक ट्विन बड़ा रह रहा है, तो हम ये बात समझ लेते हैं कि अब इनके अंदर फूड सप्लाई का जो कंपटीशन है वो शुरू हो गया हुआ है और अब हमने इनकी मॉनिटरिंग करनी है। यहाँ पे जो L-आर्जिनिन के सप्लीमेंट्स हैं उनका बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है। रिसेंटली हॉलैंड के अंदर एक रिसर्च हुई जिसमें बताया गया कि IUGR चाहे वो twin pregnancy में हो या जो दूसरे सिंपल प्रेगनेंसी के अंदर हो, उसके अंदर अगर L-आर्जिनिन की सप्लीमेंटेशन की जाती है, L-आर्जिनिन बेसिकली एक अमाइनो एसिड है जो कि नाइट्रस ऑक्साइड बनाने में हेल्प करता है। ये खून की नालियों को खोलता है और ब्लड सप्लाई को बहाल करता है, तो इसकी सप्लीमेंटेशन बहुत अच्छा इफेक्ट करती है। तो मैं अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में अपने पेशेंट को जो twin pregnancy के होते हैं उनको 20 वीक से ही L-आर्जिनिन के सप्लीमेंट्स पर डाल देती हूँ ताकि आगे ऑनवर्ड उनके अंदर इस चीज़ का जो रिस्क है वो कम हो जाए। इसी तरह से 28 वीक पे जब आप आएंगे तो आपको टेटनस की वैक्सीनेशन के साथ ही डेक्सा कवर दे दिया जाता है। क्यों? ताकि बच्चों के फेफड़े मजबूत हो जाएं, क्योंकि twin pregnancy के अंदर प्री टर्म जो दर्दें हैं उनका रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। 28 वीक्स पे ही आपका एक दफ़ा CBC करवा लिया जाता है और देखा जाता है कि कोई खून की कमी बहुत ज़्यादा तो नहीं चल रही। वैसे तो हम आयरन की सप्लीमेंटेशन 20 वीक्स के बाद शुरू कर देते हैं, लेकिन अगर आयरन की सप्लीमेंटेशन 20 वीक्स के बावजूद भी HB कम आई है तो 28 वीक्स के बाद हम इंजेक्टेबल आयरन की शक्ल में आपको मेडिसिन देना शुरू कर देते हैं, जिससे ये होता है कि वो आपको जो है वो बहुत ज़्यादा मिकदार में ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ट्विन के अंदर मैंने पहले भी आपको पिछली वीडियो में बताया है कि डिलीवरी के बाद खून पड़ने का अंदेशा बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि ओवर डिस्टेंडेड यूट्रस होती है, तो लिहाजा उसमें हम क्या करते हैं कि आयरन आपको बहुत अच्छा दे के रखते हैं, आपकी HB अच्छी मेंटेन करके रखते हैं। 28 वीक्स के बाद अब आपने अपने पेशेंट को हर 2 वीक्स के बाद बुलाना है, अब 4 वीक्स के बाद नहीं बुलाएंगे। 30 वीक्स, 32 वीक्स, और अगर सब कुछ ठीक जाता है twin pregnancy के अंदर तो 36 वीक्स तक इलेक्टिवली आप आराम से वेट कर सकते हैं। हर विजिट पे पेशेंट का ब्लड प्रेशर और शुगर ज़रूर चेक होना चाहिए। इसके अलावा HB बहुत अच्छे लेवल का कम से कम 12 का टारगेट रखना चाहिए इन पेशेंट्स के अंदर, और अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है तो उसको मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है जिसमें कि एक ट्विन IUGR हो रहा है और दूसरा ट्विन ज़्यादा ग्रोथ कर रहा है, तो उस सूरत में डेक्सा कवर चूँकि 28 पे आपको मिल चुका है तो डिलीवरी आप पहले भी प्लान कर सकते हैं। वो बच्चे माँ के पेट के अंदर ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल में है, नर्सरी में वो बेहतर तरीके से सप्लाई कर सकें क्योंकि अब उनके अंदर डिस्कॉर्डेंट ब्लड सप्लाई होना शुरू हो गई है। ट्विंस की जो डिलीवरी है हम यूजुअली 36-37 वीक्स में प्लान कर देते हैं। अगर दोनों बच्चे सीधे हैं तो मोस्ट ऑफ the time दर्दें खुद ब खुद आ जाती हैं और बच्चे नॉर्मल डिलीवर हो जाते हैं। लेकिन ट्विन के अंदर देखा यह गया है कि जो इंडक्शन है उसको उसके अंदर यूट्रस के रप्चर होने का रिस्क ज़्यादा होता है, क्योंकि बहुत बड़ा यूट्रस हुआ होता है, तो उस सूरत हाल के अंदर इंडक्शन को बहुत सारे कंसल्टेंट अवॉइड करते हैं। कोशिश ये की जाती है कि मेम्ब्रेन स्वीप करके पेशेंट को पेन्स लगा ली जाएँ, और अगर इसमें आपका बच्चा ब्रीच है या कोई भी किस्म की कॉम्प्लिकेशन, ब्लड प्रेशर, शुगर ज़्यादा होना है, तो उस सूरत हाल के अंदर सिजेरियन डिलीवरी ज़्यादा सेफ़ मानी जाती है as compare to normal delivery के अंदर अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है। लेकिन ट्विंस में देखा यह गया है कि ऑलमोस्ट 34-35 वीक्स पर आपको नेचुरल पेन्स आ जाती हैं। नेचुरल पेन्स अगर आपको आ गई हैं और दोनों बच्चे सीधे हैं या कम अज़ कम पहला बच्चा हेड डाउन पोजीशन में है, तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल है, उसको इनकरेज करना चाहिए। लेकिन अगर ट्विंस ब्रीच हैं तो उस सूरत हाल में नॉर्मल डिलीवरी को फर्स्ट टाइम मदर्स के लिए नहीं इनकरेज करना चाहिए। लेकिन पहले अगर नॉर्मल बच्चा पैदा किया हुआ है तो फिर ब्रीच पोजीशन का बच्चा भी नॉर्मल डिलीवर हो सकता है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, thank you so much आपकी कंपटीशन के लिए और आपने इतनी देर जो है वो वेट किया। Thank you so much for your patience कि आपने वेट किया इतनी देर। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।